हेलो, जय हिंद दोस्तों, मैं शुभम आपका स्वागत करता हूं आपके अपने इस यूट्यूब चैनल ShubhaM E CLASSES में। आज हम एक आर्मी का कंप्लीट पूरे 50 प्रश्नों का model test paper लगाने वाले हैं, जिसके अंदर हम सामान्य ज्ञान, सामान्य विज्ञान, मैथ्स और रीजनिंग चारों सब्जेक्ट कवर करने वाले हैं। सभी को अपना कंप्लीट टेस्ट लगाना है। सभी विद्यार्थी कॉपी पेन साथ में लेकर बैठेंगे। मैं उम्मीद करूंगा सेशन आपके आने वाले एग्जाम के लिए हेल्पफुल होगा। चलिए अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं। और आगे बढ़ने से पहले कल की क्लास में ये वाला प्रश्न आपको होमवर्क के लिए दिया था, तो पहले इसको डिस्कस करेंगे। लोकसभा में बहुमत दल का नेता कौन होता है? अगर आप सभी ने कल इसका राइट आंसर ऑप्शन सी दिया है, प्रधानमंत्री, आप सभी का आंसर बिल्कुल करेक्ट है। चलिए बढ़ते हैं आज की क्लास की तरफ। तो देखिएगा प्रश्नों की संख्या 50 है और मैं आपको टारगेट दे रहा हूं 40 प्लस क्वेश्चन राइट करने का। टेस्ट सभी को कंप्लीट लगाना है। स्टार्ट करते हैं सेक्शन ए, सामान्य ज्ञान 1 से 15 तक। आज का पहला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर, इसका आंसर करिए, जल्दी से आंसर करिएगा। क्रिकेट से संबंधित फिरोज शाह कोटला स्टेडियम कहाँ स्थित है? और देखिएगा आज किसी भी प्रश्न के ऑप्शन नहीं बोले जाएंगे, डायरेक्ट क्वेश्चन और डायरेक्ट हम आंसर की तरफ चलेंगे। तो आंसर मैच करिए। यहाँ पर जिन्होंने ऑप्शन बी को आंसर दिया है दिल्ली, उनका आंसर करेक्ट है। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनता है। देखिए फिरोज शाह कोटला स्टेडियम का नया नाम क्या कर दिया गया है? अरुण जेटली स्टेडियम, ये ध्यान रखिएगा, अरुण जेटली स्टेडियम, राइट। अगर आपसे बोलेगा अरुण जेटली स्टेडियम कहाँ है, तो दिल्ली में है। किससे संबंधित है? तो क्रिकेट से संबंधित है। फिरोज शाह कोटला स्टेडियम का नया नाम क्या है? अरुण जेटली स्टेडियम है, ध्यान रखिएगा। सेकंड नंबर क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर, इसका आंसर करिए। प्रसिद्ध पुस्तक लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम के लेखक कौन है? Who is the author of the famous book Long Walk to Freedom? Right answer option D रहेगा। जिन्होंने ऑप्शन डी को आंसर दिया है नेल्सन मंडेला, उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। पहले ही बता रहा हूँ, आंसर के लिए समय नहीं देंगे, अगर आपको समय चाहिए तो सेशन को रोकिएगा। थर्ड नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, बुकर पुरस्कार की स्थापना किस वर्ष हुई थी? In which year did the, sorry ये ग्रैमी नहीं है, यहाँ पे आपको बुकर अवार्ड करना है। In which year did the Booker award started? Option आपके सामने है 1969, 1958, 1951, 1956। क्या आंसर करोगे? अगर आप सभी ने यहाँ पे ऑप्शन ए को आंसर दिया है 1969, आपका आंसर करेक्ट है। क्लियर? चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 4 आपके सामने स्क्रीन पर है, इसका आंसर करिए।
भारतीय दलहन शोध संस्थान कहाँ स्थित है? Where is the Indian Pulses Research Institute located? सही जवाब ऑप्शन ए रहेगा कानपुर, उत्तर प्रदेश में भारतीय दलहन शोध संस्थान स्थित है। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए जी सामने स्क्रीन पर, गोल्फ कहाँ खेला जाता है? Where is golf played? तो देखिए जो गोल्फ का मैदान होता है उसे क्या बोला जाता है? कोर्स बोला जाता है। ऑप्शन आपका डी करेक्ट आंसर है। सिक्स नंबर क्वेश्चन आपके सामने, 26 नवंबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है? Which day is celebrated on twenty six November? Answer match करिए। ऑप्शन ए जिन्होंने आंसर दिया है राष्ट्रीय विधि दिवस, उनका आंसर बिल्कुल परफेक्ट है। Question number seven, Ramakrishna Mission की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो देखिए रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की है? स्वामी विवेकानंद ने की है, एक मई अठारह सौ सत्तानवे। ऑप्शन आपका बी करेक्ट आंसर रहेगा। क्या सभी ने ऑप्शन बी को आंसर किया है? क्वेश्चन नंबर एट आपके सामने है, दीन ए इलाही धर्म की स्थापना किसने की थी? जल्दी से आंसर करिए। तो ध्यान रखिएगा सन पंद्रह सौ बयासी में अकबर के द्वारा दीन ए इलाही धर्म की स्थापना की गई। ऑप्शन डी परफेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर नाइन आपके सामने, जैन धर्म के प्रथम तीर्थकर कौन थे? फटाफट से प्रश्नों को डिस्कस करेंगे, समय नहीं मिलेगा। जैन धर्म के प्रथम तीर्थकर कौन थे? ऋषभ देव थे। ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर है। जैन धर्म के चौबीसवें और अंतिम तीर्थकर कौन थे? महावीर स्वामी। क्वेश्चन नंबर दस आपके सामने, नारंग कप का संबंध किस खेल से है? आंसर करिए। Narang cup is related to which sport? Right answer option C रहेगा बैडमिंटन। क्या सभी ने ऑप्शन सी को आंसर किया है? चलिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, दोहा किस देश की राजधानी है? Doha is the capital of which country? Perfect answer option C रहेगा, दोहा कतर की राजधानी है। बारह नंबर क्वेश्चन देखिए, मार्मा गोवा बंदरगाह स्थित है। Marmagoa port is located at. Perfect answer option D रहेगा गोवा। आंसर मैच करते जाइए, आज आपका टेस्ट हो रहा है, डिटेल नहीं डिस्कस करेंगे किसी प्रश्न की, डायरेक्ट क्वेश्चन और डायरेक्ट आंसर।
तेरह नंबर क्वेश्चन, नल सरोवर अभयारण्य कहाँ स्थित है? Where is Nal Sarovar sanctuary located? Option B आपका राइट आंसर रहेगा, गुजरात में स्थित है। चौदह नंबर क्वेश्चन आपके सामने, महाराष्ट्र में लोकसभा में सदस्यों की संख्या कितनी है? और देखिएगा इस टाइप से प्रश्न अक्सर आपके एग्जाम में आता है, इसलिए ये प्रश्न ऐड किया है। महाराष्ट्र में लोकसभा सदस्यों की संख्या कितनी है? अड़तालीस है। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, सेक्शन ए का लास्ट क्वेश्चन, इसका आंसर करिए। पंचायती राज का शुभारंभ 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को राजस्थान के किस जिले से हुआ था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट और एक्सपेक्टेड क्वेश्चन। सही जवाब आपका ऑप्शन सी रहेगा, राजस्थान के नागौर जिले से पंचायती राज व्यवस्था का शुभारंभ हुआ था। क्लियर है? चलिए यहाँ पे आपका सेक्शन ए कंप्लीट होता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट पे। क्वेश्चन नंबर सोलह है आपका सेक्शन बी, सामान्य विज्ञान सोलह से तीस प्रश्न। क्वेश्चन नंबर सोलह आपके सामने स्क्रीन पर, आंसर करिए। और लास्ट में सभी को सेक्शन वाइज स्कोर कमेंट करना है। सेक्शन ए में कितने राइट हुए हैं, सेक्शन बी में, सेक्शन सी और सेक्शन डी में। सोलह नंबर क्वेश्चन है, वस्तु के वेग में परिवर्तन की दर को क्या कहते हैं? आंसर मैच करिए। जिन्होंने भी एसरलेशन यानी कि त्वरण आंसर किया है उनका आंसर परफेक्ट है। सत्रह नंबर क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर, विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में रूपांतरण करने का कार्य करता है। बताइए जल्दी से, ऑप्शन सामने स्क्रीन पर हैं। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर रहेगा, विद्युत मोटर विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में रूपांतरण करने का कार्य करती है। चलें क्वेश्चन नंबर अठारह देखिए सामने स्क्रीन पर, सामान्य जल की अपेक्षा समुद्र जल का घनत्व डैश होता है। ऑप्शन आपके सामने है, समय नहीं मिलेगा, जल्दी से आंसर करिए। तो देखिए सामान्य जल की अपेक्षा समुद्र जल का घनत्व अधिक होता है, ऑप्शन आपका बी करेक्ट आंसर है। इसके कई सारे एग्जाम्पल हैं, जैसे समुद्र में तैरना आसान होता है सामान्य जल की अपेक्षा, है ना। एक क्वेश्चन और बनता है कि नदी से आता हुआ जहाज समुद्र में आने के बाद थोड़ा ऊपर की ओर उठ जाता है। ये सभी इसके एग्जाम्पल हैं। उन्नीस नंबर क्वेश्चन देखिए सामने स्क्रीन पर, एक्स किरणों की खोज किसने की थी? और मुझे नहीं लगता कि ये वाला प्रश्न कोई भी विद्यार्थी गलत करेगा। यहाँ पर आज आपका टेस्ट लग रहा है, प्रैक्टिस सेट लगा रहे हैं, तो प्रैक्टिस सेट में आपको पढ़े हुए क्वेश्चन भी मिलेंगे, नए क्वेश्चन भी मिलेंगे।
तो यहाँ पे आंसर आएगा ऑप्शन डी रॉन्टजन। एक्स किरणों की खोज किसने की है? रॉन्टजन ने की है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी आपके सामने, सबसे अधिक आयनन क्षमता वाली किरण कौन सी होती है? देखिए, एक तो होती है आयनन क्षमता, एक होती है वेधन क्षमता, है ना। इन दोनों में कंफ्यूज मत होना। हमसे बोला है सबसे अधिक आयनन क्षमता किसकी होती है, तो अल्फा किरण की होती है। ऑप्शन आपका सी करेक्ट आंसर है। अब क्योंकि इसकी आयनन क्षमता सबसे अधिक होती है तो इसकी वेधन क्षमता सबसे कम होती है, राइट। ऐसे ही गामा किरण की वेधन क्षमता सबसे अधिक होती है तो गामा किरण की आयनन क्षमता सबसे कम होगी। क्वेश्चन नंबर 21 आपके सामने, विद्युत आवेश का एसआई मात्रक क्या है? What is the SI unit of electric charge? Answer match करिए, option D will be right answer रहेगा, कूलाम विद्युत आवेश का एसआई मात्रक है। क्वेश्चन नंबर 22, पोटेशियम नाइट्रेट का रासायनिक सूत्र क्या है? क्या आंसर करोगे? What is the chemical formula of potassium nitrate? Option A आपका करेक्ट आंसर रहेगा, K N O three. Question number तेईस देखिएगा, सिनेबार से किसका निष्कर्षण होता है, या यूँ कहें कि सिनेबार किसका अयस्क है? तो सिनेबार जो है यह पारे का अयस्क है। ऑप्शन आपका सी करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपके सामने चौबीस, एफ ई किस धातु का संकेत है, या फिर बोलें कि किस धातु का चिन्ह है? जल्दी से आंसर करिए, F E is a sign of which metal? Option A correct answer रहेगा, लोहा। चलिए क्वेश्चन नंबर 25 आपके सामने है, रेशम कीट पालन का अध्ययन क्या कहलाता है? Very very important. Option C आपका करेक्ट आंसर रहेगा, सेरीकल्चर रेशम कीट पालन का अध्ययन कहलाता है। एपीकल्चर मधुमक्खी पालन है, पीसीकल्चर मछली पालन है। 26 नंबर क्वेश्चन देखिए, मूंगफली का टिक्का रोग किसके कारण होता है? दो प्रश्न बनेंगे, एक तो आपसे पूछ सकता है टिक्का रोग किससे संबंधित है, तो मूंगफली से संबंधित है। और दूसरा क्वेश्चन है मूंगफली का टिक्का रोग किसके कारण होता है, तो ये कवक के कारण होता है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। चलिए क्वेश्चन नंबर 27 है, मानव शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? Which is the second largest gland of the human body?
तो देखिए, यकृत मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है। थायराइड क्या है? सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि है। हमसे बोला है दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है, तो अग्नाशय आपका परफेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन सी। और अग्नाशय अंतःस्रावी और बहिर्स्रावी दोनों ही प्रकार की ग्रंथि है। 28 नंबर क्वेश्चन देखिए, बायोटिन किस विटामिन का रासायनिक नाम है? Biotin is the chemical name of which vitamin? Option A आपका करेक्ट आंसर रहेगा vitamin B seven. Question number 29 आपके सामने स्क्रीन पर, इसका आंसर करिए। आतिशबाजी में हरा रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है? Green colour in fireworks is due to the presence of. Option आपका बी करेक्ट आंसर रहेगा, आतिशबाजी में हरा रंग बेरियम की उपस्थिति के कारण होता है। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी की तरफ, और उससे पहले अगर आप सभी ने अभी तक हमारी बुक नहीं ली है, इस समय हमारी दो ही बुक अवेलेबल हैं। एक हमारी है 2800 प्लस क्वेश्चन वाली, एक हमारी है model test paper वाली। लेने के लिए आपको स्क्रीन पर डिटेल दिखाई दे रही है, आपको दिए गए नंबर पे फ़ोन पे, पेटीएम, गूगल पे से पेमेंट करना है और व्हाट्सएप पे इसका स्क्रीनशॉट भेज देना है। आपको हमारी ई बुक 10 से 15 मिनट के अंदर व्हाट्सएप पर भेज दी जाएगी। अधिक जानकारी के लिए आप दिए गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी आपके सामने स्क्रीन पर है, लोहे में जंग लगना किस प्रकार का परिवर्तन है? Rusting of iron is what type of change? Option आपका बी करेक्ट आंसर रहेगा, लोहे में जंग लगना एक रासायनिक परिवर्तन है। क्या सभी ने ऑप्शन बी को आंसर किया है? तो दोस्तों यहाँ पे आपका सेक्शन ए और सेक्शन बी दोनों कंप्लीट होता है। अब डिस्कस करने जा रहे हैं सेक्शन सी आपका गणित का। पूरे पंद्रह प्रश्न सभी को कॉपी पेन लेकर बैठना है, टेस्ट बिल्कुल कंप्लीट लगाना है। चलिए सेक्शन सी की तरफ चलते हैं आपके सामने स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, इसका आंसर करिए। चार मीटर छब्बीस सौ चार सेंटीमीटर को सेंटीमीटर में बदलो। हाँ जी, तो देखिए सभी को आपको सेंटीमीटर में बदलना है। यहाँ पर छब्बीस सौ चार क्या है, ऑलरेडी आपको सेंटीमीटर में दिया हुआ है। अब ये जो चार मीटर है इसको आप पहले सेंटीमीटर में बदलिए। तो आपको पता है एक मीटर में क्या होते हैं, सौ सेंटीमीटर होते हैं। तो चार मीटर में चार सौ सेंटीमीटर होंगे, है ना। तो यहाँ पे छब्बीस सौ चार सेंटीमीटर में चार सौ सेंटीमीटर और जोड़ दीजिए, सारा की सारा आपका सेंटीमीटर में कन्वर्ट हो जाएगा।
तो यहाँ पे आपका तीन हज़ार चार सेंटीमीटर रहेगा। ऑप्शन बी जिन्होंने आंसर किया है उनका आंसर करेक्ट है। आंसर मैच करिए जी, क्या सभी ने ऑप्शन बी को आंसर दिया है? चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी टू की तरफ आपके सामने स्क्रीन पर। इसका आंसर करिए। संख्या two seven three zero seven में सात के स्थानीय मान का अंतर ज्ञात करें। सिंपल प्रश्न है। देखिए यहाँ पर सात क्या है आपका, दो बार आया है और स्थानीय मान निकालना किसे कहते हैं? पहले आप इस सेवन को लीजिए, यहाँ पर हमने सेवन लिखा, इसके बाद जितने डिजिट बचते हैं उतनी हमको ज़ीरो लगा देनी है, राइट। फिर सेवन आपका ये दे रखा है, इसके बाद कोई भी डिजिट नहीं है तो सिर्फ सेवन हो गया। ये क्या है, सात के दोनों स्थानीय मान हैं, हमको इनका अंतर निकालना है तो इनको माइनस कर दीजिए। दस में से सात गए तीन, नाइन नाइन सिक्स, ऑप्शन आपका ए करेक्ट आंसर है। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री की तरफ चलते हैं, फटाफट से प्रश्न को डिस्कस करेंगे। इसका आंसर करिए, सिंपल सा प्रश्न है और आज जो मैथ है आपका बिल्कुल आर्मी के पैटर्न के ऊपर बनाया गया है। निम्न में से कौन सा एक अभाज्य संख्या है, बताइए। अभाज्य संख्या क्या होती हैं? जो सिर्फ अपने ही पहाड़े पर भाग होती हैं। देखिए इक्यासी क्या है, नौ का मल्टीपल है। एटी फाइव क्या है, फाइव से भी डिवाइड हो जाता है क्योंकि लास्ट में फाइव आ रहा है। एटी सेवन क्या है आपका, तीन से मल्टीपल है, तीन का मल्टीपल है, है ना। ट्वेंटी नाइन गुणा थ्री कितना होता है, एटी सेवन होता है। यहाँ पे आपका ऑप्शन बी करेक्ट आंसर रहेगा एटी थ्री। एटी थ्री किसी का भी मल्टीपल नहीं है, किसी के भी पहाड़े पर नहीं आता है। ऑप्शन बी जिन्होंने आंसर किया है उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर आपके सामने स्क्रीन पर है, इसका आंसर करिए। एक्स का मान ज्ञात करें यदि संख्या सिक्स एट सेवन एक्स पच्चीस से पूरी तरह से विभाजित है। देखिए पच्चीस का डिविजिबिलिटी रूल क्या कहता है कि किसी भी संख्या के लास्ट के दो डिजिट अगर पच्चीस से भाग हो रहे हैं तो वो पूरी संख्या आपकी पच्चीस से भाग हो जाएगी, है ना। तो यहाँ पे क्या है, संख्या सिक्स एट सेवन और एक्स है। अब ऑप्शन में आप क्या कर सकते हो, या तो जीरो रख सकते हो या पाँच रख सकते हो, क्योंकि पच्चीस के पहाड़े पर या तो लास्ट का इकाई का अंक जीरो आएगा या फिर पाँच आएगा। एक और सात तो किसी भी कीमत पे नहीं आएगा। अब अगर मैं x की जगह जीरो रख रहा हूँ तो लास्ट के दो अंक चेक कर लो या फिर पूरा ही डिवाइड करके चेक कर लो।
तो लास्ट के दो अंक क्या 25 से डिवाइड हो रहे हैं? 70 25 के पहाड़े पर नहीं आता है, तो यहाँ पे ऑप्शन ए भी आपका आंसर नहीं होगा। अगर मैं इसकी जगह पाँच पुट करता हूँ जो कि ऑप्शन बी में दिया है, तो सेवेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव का मल्टीपल है, है ना। तो यहाँ पे ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर रहेगा फाइव। बताइए क्या सभी ने ऑप्शन बी को आंसर किया है? क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है आपके सामने, इसका आंसर करिए जल्दी से कि दो संख्याएं जिनका एच सी एफ चार तथा एल सी एम अड़तालीस है, यदि एक संख्या बारह है तो दूसरी संख्या ज्ञात करें। आपके आर्मी का बिल्कुल फेवरेट क्वेश्चन है, हर बार आपके एग्जाम में पूछा जाता है। इसका आंसर दीजिए जल्दी से। तो देखिए इसको करने का सिंपल सा तरीका है, आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए। एच सी एफ गुणा एल सी एम बराबर है आपका एक्स गुणा वाई, और ये एक्स और वाई क्या है, संख्याओं का गुणनफल है। देखिए एच सी एफ आपको चार दे रखा है, एल सी एम आपको अड़तालीस दिया है। पहली संख्या यानी कि x की वैल्यू आपको बारह दे रखी है, आपको y की वैल्यू निकालनी है। क्लियर है? अब देखिए बारह को कैंसिल करेंगे, बारह से अड़तालीस को कैंसिल करेंगे तो फोर टाइम में जाएगा, बारह चौके अड़तालीस, चार को चार से गुणा करेंगे तो यहाँ पे सोलह आ जाएगा y की वैल्यू। ऑप्शन आपका बी करेक्ट आंसर है। जिन्होंने ऑप्शन बी को आंसर किया है उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है आपके सामने, छः के जी चावल और आठ के जी गेहूं का मूल्य बराबर है। यदि गेहूं का मूल्य छः रुपये प्रति किलोग्राम हो तो प्रति किलोग्राम चावल का मूल्य ज्ञात करें। सिंपल सा प्रश्न है, बस आपको हल्का सा माइंड यूज़ करना है और आंसर आपके सामने होगा। तो बढ़ते हैं इसके सॉल्यूशन की तरफ। देखिएगा, बोला है कि छः के जी चावल का मूल्य आठ के जी गेहूं के मूल्य के बराबर है। इतना क्लियर है। अब आपको बोला है कि यदि गेहूं का मूल्य छः रुपये प्रति किलोग्राम हो, देखिए छः रुपये प्रति किलोग्राम गेहूं का मूल्य है और टोटल गेहूं कितना है, आठ के जी है, यानी कि आठ किलोग्राम गेहूं का मूल्य कितना हो जाएगा, अड़तालीस रुपये हो जाएगा, राइट। अब पहली लाइन पढ़िए कि जो आठ किलोग्राम गेहूं का मूल्य छः किलोग्राम चावल के मूल्य के बराबर है, यानी कि अड़तालीस रुपये अगर गेहूं का मूल्य है तो छः के जी चावल का मूल्य भी कितना होगा, फोर्टी एट रुपीज़ होगा, है ना। प्रति किलोग्राम चावल का मूल्य बताना है। चावल का मूल्य छः किलोग्राम चावल का मूल्य अड़तालीस रुपये है, तो एक किलोग्राम चावल का मूल्य कितना होगा, अड़तालीस को छः से भाग कर देंगे तो यहाँ पे आठ रुपये आपका ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है। क्या सभी ने ऑप्शन डी को आंसर दिया है?
क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन की तरफ चलते हैं, आपके सामने स्क्रीन पर इसका आंसर करिए। किसी विद्यालय में कुल 600 विद्यार्थी हैं, जिसमें से 240 लड़कियां हैं, तो लड़कों की संख्या का प्रतिशत ज्ञात करें। देखिए टोटल विद्यार्थी कितने हैं, 600 हैं, जिसमें से 240 लड़कियां हैं। अगर मैं 240 लड़कियां टोटल विद्यार्थी में से माइनस कर दूं तो यहाँ पे कितना बचता है, ज़ीरो, दस में से चार गए छः, पाँच में से दो गए तीन, टोटल आपका 360 बचता है। और ये 360 क्या है, बॉयज़ की संख्या है। हमको लड़कों का ही प्रतिशत निकालना है, तो लड़कों की संख्या कितनी है, 360। कितने में से, 600 विद्यार्थी में से, प्रतिशत के लिए क्या करेंगे, गुणा 100 करेंगे। दो ज़ीरो से आपकी दो ज़ीरो कैंसिल। अब 6 से 360 को डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे 60% ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर है। क्या सभी ने ऑप्शन बी को आंसर किया है? क्वेश्चन नंबर 38 की तरफ चलते हैं सामने स्क्रीन पर। अभी तक आपने सेशन को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करिएगा। इसका पीडीएफ आपको हमारे Telegram Channel पे मिलेगा। Telegram Channel का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। दो चार दिन से टेलीग्राम पर पीडीएफ अपलोड नहीं हो रही हैं। आज शाम को जितनी पुरानी पीडीएफ बचती हैं और आज की पीडीएफ आपको Telegram Channel पे अवेलेबल हो जाएगी। क्वेश्चन नंबर 38 है, इसका आंसर करिए। रमन ने कोई पुरानी वस्तु बारह सौ रुपये में खरीदकर दो सौ रुपये की मरम्मत पर खर्च किए। यदि वह इसे सोलह सौ अस्सी रुपये में बेचता है तो उसका लाभ प्रतिशत ज्ञात करें। देखिए, उसने कोई वस्तु बारह सौ रुपये में खरीदी है और दो सौ रुपये उसकी मरम्मत पर भी खर्च किए हैं, तो उसको टोटल ये वस्तु कितने की पड़ गई, चौदह सौ रुपये की वस्तु पड़ गई उसको, यानी कि इस वस्तु का क्रय मूल्य उसका चौदह सौ रुपये हो गया है। बेचता कितने की है उसको, वो सोलह सौ अस्सी रुपये की बेच देता है, राइट। तो प्रॉफिट परसेंट का फॉर्मूला आपको लगाना है, प्रॉफिट प्रतिशत आपको निकालना है। चौदह सौ रुपये में कोई वस्तु खरीदी है, सोलह सौ अस्सी रुपये में बेच दी, दो सौ अस्सी रुपये का प्रॉफिट हुआ है। कितने से, चौदह सौ से, और परसेंटेज के लिए गुणा सौ कर दीजिए। दो ज़ीरो से आपकी दो ज़ीरो कैंसिल, चौदह दूनी अट्ठाईस और यहाँ पे ज़ीरो, बीस परसेंट ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर है। सिंपल सा प्रश्न था, मैं उम्मीद करूंगा सभी ने बिल्कुल करेक्ट आंसर किया होगा।
क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन आपके सामने स्क्रीन पर, इसका आंसर करिए जल्दी से। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि ए बी से तीस प्रतिशत अधिक कार्यकुशल है, बी किसी काम को अकेले 26 दिन में समाप्त करता है, तो ए उसी काम को अकेले कितने दिन में समाप्त करेगा? देखिए यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ ए रेशो बी। माना मैंने बी की कार्य करने की क्षमता क्या है, सौ है, एफिशिएंसी कितनी है, सौ है। तो ए बी से तीस प्रतिशत अधिक कार्यकुशल है, तो ए की कार्य करने की क्षमता 130 हो जाएगी। सिंपल। अब रेशो में बदल लो, जीरो से जीरो कैंसिल कर दो। बोला है कि बी किसी काम को अकेले 26 दिन में करता है। देखिए वर्क का फॉर्मूला क्या होता है, एफिशिएंसी इनटू टाइम होता है, है ना। बी की एफिशिएंसी कितनी है, 10 है। बी उस काम को अकेले 26 दिन में करेगा तो गुणा 26 कर दीजिए, जिससे हमारा टोटल वर्क कितना आ जाएगा, 260 आ जाएगा। अब यहाँ पे हमारा टोटल वर्क कितना है जी, 260 है। बोला है ए अकेले उस काम को कितने दिन में करेगा। काम हमारा 260 है और ए की कार्य करने की क्षमता कितनी है, 13 है। तो 260 को 13 से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे 20 दिन आंसर राइट आएगा आपका। ऑप्शन सी जिन्होंने आंसर किया है उनका आंसर करेक्ट है। चलिए क्वेश्चन नंबर 40 आपके सामने स्क्रीन पर है, इसका आंसर जल्दी से करेंगे कि अमित 40 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से किसी निश्चित दूरी को 15 मिनट में तय करता है। वह समान दूरी को 12 मिनट में तय करता है तो उसकी चाल किलोमीटर प्रति घंटा में कितनी होगी, बताइए। तो इसके लिए सबसे पहले आपको डिस्टेंस निकालना पड़ेगा, है ना। डिस्टेंस का फॉर्मूला होता है स्पीड इनटू टाइम। देखिए स्पीड कितनी है जी, 40 किलोमीटर प्रति घंटा है और समय कितना दिया है पहले केस में, 15 मिनट। अब किलोमीटर प्रति घंटा है तो इस मिनट को भी घंटों में बदलना पड़ेगा और मिनट को घंटों में बदलने के लिए हम क्या करते हैं, 60 से डिवाइड करते हैं। सिंपल है। अब सोल्व करिए जितना सोल्व होता है, 0 से 0 कैंसल, दो दूनी चार, दो तिया छः, तीन से पंद्रह को भाग करेंगे, तीन पंजे पंद्रह और पाँच दूनी दस। तो यहाँ पे आपकी दूरी कितनी आ गई है, दस किलोमीटर आ गई है। अब अगली लाइन क्या है, ध्यान से पढ़िए कि वह समान दूरी को यानी कि इस दस किलोमीटर को बारह मिनट में तय करता है। स्पीड बतानी है किलोमीटर प्रति घंटा में। स्पीड का formula distance upon time. Distance 10 kilometre है, टाइम 12 मिनट है। अब क्योंकि 12 मिनट है तो इसको भी घंटे में बदलना पड़ेगा, तो 12 को भी 60 से भाग करना पड़ेगा, तो 60 नीचे न रहकर 60 आपका ऊपर चला जाएगा।
राइट। आप कैंसिल कर दीजिए, बारह पंजे साठ और पाँच को दस से मल्टीप्लाई करेंगे तो पचास किलोमीटर प्रति घंटा। ऑप्शन आपका ए करेक्ट आंसर होगा। क्या सभी ने ऑप्शन ए को आंसर किया है? चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन की तरफ चलते हैं। आपके सामने स्क्रीन पर इसका आंसर करिए जल्दी से कि बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये की धनराशि पर सोलह प्रतिशत ब्याज की दर से एक वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात करो यदि ब्याज की गणना अर्धवार्षिक हो। अब इसको ध्यान से समझिएगा। देखिए, अगर ब्याज की गणना अर्धवार्षिक होती है तो जो आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट है ये आपका आधा रह जाता है, सोलह परसेंट है तो आपका आठ परसेंट बन जाएगा, और जो आपका टाइम है वो क्या हो जाता है, डबल हो जाता है। एक वर्ष दिया है तो आपका दो वर्ष हो जाएगा। ये ध्यान रखिएगा, जब भी ब्याज की दर अर्धवार्षिक हो या फिर कभी-कभी आपको छह माही भी लिखा आ सकता है, ठीक है, तो जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो आधा हो जाता है और टाइम आपका डबल हो जाता है। अब क्योंकि टाइम दो साल का है और हमको चक्रवृद्धि ब्याज निकालना है तो मैंने आपको फॉर्मूला बताया है टू और एक वाले मेथड से करेंगे। ओके, अब देखिए जो आपको धनराशि दे रखी है बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये, इसका पहले आठ प्रतिशत निकालेंगे क्योंकि हमारी दर अब कितनी है, आठ प्रतिशत है। तो बाईस हज़ार पाँच सौ का अगर मैं आठ प्रतिशत निकालता हूँ, दो सौ पच्चीस को आपको आठ से मल्टीप्लाई करना है, कितना बनेगा, अठारह सौ बनेगा और अठारह सौ इसके नीचे आ जाएगा, राइट। अब ये जो अठारह सौ है इसका आपको फिर से आठ परसेंट निकालना है। अठारह सौ का हम आठ परसेंट निकालेंगे, ज़ीरो से आपकी ज़ीरो कट गई। अब आपको क्या करना है, अठारह को आठ से मल्टीप्लाई करना है तो एक सौ चौवालीस बनेगा और एक सौ चौवालीस आपका इसके नीचे आ गया। क्लियर। अब देखिए ये दो को हमको अठारह सौ से मल्टीप्लाई करना है और एक को एक सौ चौवालीस से मल्टीप्लाई करना है, फिर दोनों को जोड़ देना है। यहाँ पे आपका बनेगा छत्तीस सौ प्लस एक सौ चौवालीस, इनको जोड़ देंगे तो यहाँ से आपका चक्रवृद्धि ब्याज आ जाएगा। इनको जोड़ने के बाद कितना बनेगा, three seven four four. Option आपका बी करेक्ट आंसर है। बताइए क्या सभी ने ऑप्शन बी को आंसर किया है? क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू देखिएगा सामने स्क्रीन पर आपके, इसका आंसर करिए जल्दी से। प्रथम नौ संख्याओं का औसत उन्नीस है, यदि प्रथम चार संख्याओं का औसत चौदह है तो अंतिम पांच संख्याओं का औसत ज्ञात करें। जल्दी से आंसर करिए।
देखिए, प्रथम नौ संख्याओं का औसत कितना है? उन्नीस है। अगर मैं नौ को उन्नीस से मल्टीप्लाई कर दूं तो पहली नौ संख्याओं का टोटल कितना आ जाएगा? एक सौ इकहत्तर आ जाएगा। यदि प्रथम चार संख्याओं का औसत चौदह है, पहली चार संख्याओं को अगर मैं चौदह से मल्टीप्लाई कर दूं तो पहली चार संख्याओं का टोटल आ जाएगा चौदह चौके छप्पन, है ना। तो देखिए बोला है अंतिम पांच संख्याओं का औसत ज्ञात करो। अब एक सौ इकहत्तर में से अगर मैं छप्पन को माइनस कर दूं तो कितना बचता है? यदि मैं एक सौ इकहत्तर में से छप्पन को माइनस कर दूं तो एक सौ पंद्रह बचेगा, है ना। और ये एक सौ पंद्रह क्या है? इन पांचों संख्याओं का टोटल है। हमको इनका औसत निकालना है तो एक सौ पंद्रह को सिंपल है पाँच से डिवाइड कर दीजिए, आपके सामने आपका आंसर होगा पाँच दूनी दस, पाँच तिया पंद्रह, ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर है। चलें आगे। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री है आपके सामने और ये थोड़ा सा अच्छे लेवल का क्वेश्चन है। तिरतालीस नंबर और चौवालीस नंबर दोनों ही क्वेश्चन आपके अच्छे लेवल के हैं। आंसर करिए इस प्रश्न का, कैसे करोगे। क्वेश्चन है, किसी वस्तु को पंद्रह सौ रुपये में बेचने पर प्राप्त लाभ उस वस्तु को तेरह सौ पचास रुपये में बेचने पर प्राप्त लाभ का दो गुना है। वस्तु का क्रय मूल्य ज्ञात करें। कैसे करोगे? देखिए लाभ क्या होता है, अगर मैं आपको बोलूं प्रॉफिट क्या होता है तो आप बोल दोगे एसपी माइनस सीपी क्या होता है, प्रॉफिट का फॉर्मूला होता है। सिंपल है। अब देखिए एसपी आपको दिया है पंद्रह सौ रुपये, माइनस अगर मैं सीपी कर दूं तो ये क्या हो रहा है, लाभ प्राप्त हो रहा है, यानी कि ये प्रॉफिट लग गया। क्लियर, ध्यान से समझिएगा। दूसरा बोल रहा है कि उस वस्तु को तेरह सौ पचास रुपये में बेचने पर प्राप्त लाभ का दो गुना है। ये हमको लाभ प्राप्त हुआ है। यदि मैं इसको तेरह सौ पचास रुपये में बेच दूं तो भी लाभ हो रहा है, माइनस सीपी कर देंगे, एसपी माइनस सीपी। पर ये क्या है, इस लाभ का दो गुणा है तो यहाँ पे हम दो कर देंगे, डबल कर देंगे। समझ पा रहे हो? एसपी माइनस सीपी क्या है, प्रॉफिट का फॉर्मूला होता है और फॉर्मूला लगा के हमने ये क्वेश्चन किया है। अब देखिए दो इधर जाके तेरह सौ पचास में मल्टीप्लाई होगा और माइनस टू सी पी यहाँ पे बन जाएगा। तो इसको मल्टीप्लाई करते हैं, यहाँ पे ज़ीरो आ जाएगी, पाँच पाँच दूनी दस का ज़ीरो हासिल एक, तीन दूनी छः और एक सात, दो एकम दो, सत्ताईस सौ माइनस टू सी पी हो गया। और यहाँ पे कितना है जी, पंद्रह सौ माइनस सी पी है। सिंपल। अब ये पंद्रह सौ इधर जाके जब सत्ताईस सौ में माइनस होगा तो कितना बचेगा, सत्ताईस सौ में से अगर हम पंद्रह सौ घटाएंगे तो यहाँ पे आपका बचेगा बारह सौ, है ना। अब ये माइनस का सीपी है, यहाँ भी माइनस का टू सीपी है, तो ये माइनस का सीपी इधर जाके माइनस के सीपी में माइनस हो जाएगा, क्योंकि दोनों साइन सेम है तो अपोजिट रिएक्शन करते हैं। तो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ सीपी बचेगा, जो कि कितना बन गया, बारह सौ बच गया। ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर है, क्रय मूल्य ही आपसे पूछा है। क्या ये क्वेश्चन सभी को समझ में आया है? अगर आपको नहीं समझ में आया तो इसको दोबारा से देख सकते हैं। क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। क्वेश्चन नंबर चौवालीस देखिएगा, सामने स्क्रीन पर है। आज का सेकंड लास्ट क्वेश्चन और थोड़ा सा अच्छे लेवल का प्रश्न है। जो इंग्लिश मीडियम वाले विद्यार्थी हैं वो इंग्लिश में क्वेश्चन को रीड करेंगे, हम क्वेश्चन को हिंदी लैंग्वेज में सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन है, यदि किसी बेलन की ऊंचाई में तीस प्रतिशत वृद्धि की जाए तथा उसकी त्रिज्या में पंद्रह प्रतिशत की कमी की जाए तो उसके वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की कमी अथवा वृद्धि होगी? देखिए, बेलन का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल क्या होता है, टू पाई आर एच, है ना। अब यहाँ पर देखिए हमको आर और एच की वैल्यू तो दी नहीं है, हम अपनी तरफ से कुछ भी मान सकते हैं, आंसर आपका सेम आएगा। मैं क्या कर लेता हूँ, आर को भी दस मान लेता हूँ और एच को भी दस मान लेता हूँ, ठीक है। अगर अब मैं इनका वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल निकालूं तो कितना बन रहा है, टू पाई आर आपका दस है और एच आपका दस है। दस को दस से करेंगे सौ, सौ को दो से मल्टीप्लाई करेंगे दो सौ, तो दो सौ पाई आपका क्या है, वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल है। अब क्वेश्चन पढ़िए कि यदि किसी बेलन की ऊंचाई में तीस प्रतिशत वृद्धि की जाए, ऊंचाई हमारी दस थी, तीस प्रतिशत वृद्धि करेंगे तो हाइट कितनी हो जाएगी, तेरह हो जाएगी। और उसकी त्रिज्या में पंद्रह प्रतिशत की कमी की जाए, आर हमने दस मानी थी, अगर इसमें से पंद्रह प्रतिशत की कमी कर देंगे तो आर हमारा एट पॉइंट फाइव हो जाएगा। इतना क्लियर है। अब इसका फिर से वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल निकाल लो, टू पाई आर कितना है जी, एट पॉइंट फाइव है और एच कितना है आपका तेरह है। यदि आप इसको सोल्व करेंगे, एट पॉइंट फाइव को तेरह से मल्टीप्लाई करना है आपको, क्लियर, और फिर इसको आपको दो से मल्टीप्लाई करना है। तो इसको सोल्व करने के बाद ये आपका दो सौ इक्कीस पाई बनेगा। क्लियर है। अब क्योंकि मैं इसको सोल्व कर चुका हूं तो मैंने यहाँ पे डायरेक्ट लिख दिया है, आप इसको सोल्व कर सकते हैं। अब देखिए, पहले आपका वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल कितना था, दो सौ पाई, अब कितना है दो सौ इक्कीस पाई। तो क्या हुई है, वृद्धि हुई है, कितने की, इक्कीस की, कितने से, दो सौ से, और परसेंटेज के लिए गुणा क्या कर देंगे, सौ कर देंगे। ये पाई से आपका पाई यहीं पे कैंसिल हो गया।
ये दो ज़ीरो से आपकी दो ज़ीरो कैंसिल। अब 21 को दो से भाग करेंगे तो कितना बनेगा? 10.5 बनेगा। 10.5 की वृद्धि हुई है, ऑप्शन आपका सी करेक्ट आंसर है। क्या सभी ने ऑप्शन सी को आंसर दिया है? चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर आपके सामने 45 है, मैथ का लास्ट क्वेश्चन, जल्दी से सॉल्व करिए। किसी वर्ग का विकर्ण बारह रूट दो है, उसका क्षेत्रफल वर्ग सेंटीमीटर में ज्ञात करें। वर्ग के विकर्ण का फॉर्मूला क्या होता है? रूट टू ए होता है और इसकी वैल्यू दे रखी है बारह रूट दो, राइट। ये रूट दो से आपका रूट दो कैंसिल हो गया और ए की वैल्यू कितनी बची है? बारह बची है। वर्ग का क्षेत्रफल निकालना है, क्षेत्रफल का फॉर्मूला ए स्क्वायर, ए कितना है? बारह है और बारह का अगर हम स्क्वायर करेंगे तो कितना बनेगा? एक सौ चौवालीस बनेगा। ऑप्शन आपका बी करेक्ट आंसर है। यहाँ पे आपका मैथ का सेक्शन कंप्लीट होता है। बढ़ते हैं सेक्शन डी की तरफ। लास्ट के पांच प्रश्न आपके रीजनिंग के हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं, टेस्ट कंप्लीट लगाइएगा। क्वेश्चन नंबर 46 आपके सामने है। सिंपल सा प्रश्न है, कड़वा मीठा खत्म, यहाँ पे बताना है क्या आएगा। तो आप अगर इसको ध्यान से देखें तो आपको दिखाई देगा ये क्या है, एकदम अपोजिट है। कड़वा का मीठा, खत्म का शुरू। ऑप्शन आपका बी करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 47 आपके सामने स्क्रीन पर, विषम का चयन करें। देखिए कैनबरा, ब्यूनस आयर्स और बुडापेस्ट, ये तीनों की तीनों क्या हैं? कैपिटल्स हैं किसी ना किसी कंट्री की, है ना। जबकि ग्रीस क्या है? एक देश है। तो यहाँ पे ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 48 देखिएगा सामने स्क्रीन पर, इसका आंसर करिए। सुपर इंपॉर्टेंट है जी क्वेश्चन। कौन से शब्द से, कौन सा शब्द दिए गए शब्द के प्रयोग से नहीं बनाया जा सकता? शब्द आपको एक्सपेरिमेंट दिया है। तो देखिए अगर हम परमिट को चेक करें, P E R M I T, ये तो बन रहा है। मेरिट को देख लीजिए, M E R I T, ये भी बनेगा। एक्सपर्ट को देखिए, E X P E R T, ये भी बन रहा है। इसका मतलब मेंशन ही बचा है और मेंशन ऐसा शब्द है जो एक्सपेरिमेंट के प्रयोग से नहीं बनाया जा सकता। इसके अंदर आपको दिख रहा है एन दो बार हुआ है और ओ भी आया है, जबकि इसमें एन एक ही बार है और ओ तो एक्सपेरिमेंट में है ही नहीं। ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 49 देखिए जी सामने स्क्रीन पर, आज का सेकंड लास्ट क्वेश्चन, इसको सोल्व करें।
तो मैं क्या कर लेता हूँ, इनका डिफरेंस ले लेता हूँ। तीन इनके बीच में एक का डिफरेंस है, इनके बीच में चार का डिफरेंस है, इनके बीच में नौ का डिफरेंस है, है ना, ठीक है। इनके बीच में कितने का डिफरेंस है जी, पच्चीस का डिफरेंस है, सॉरी इनके बीच में सोलह का डिफरेंस है, है ना, सत्रह सत्रह चौंतीस और यहाँ पे तैंतीस है, सोलह का डिफरेंस। क्लियर है। अब यहाँ पे बताना है कौन सी संख्या आएगी, जल्दी से करिए, कैसे करोगे। देखिए ये क्या है आपका एक का स्क्वायर है, ये चार क्या है आपका दो का स्क्वायर है, ये नौ क्या है आपका तीन का स्क्वायर है, सोलह चार का स्क्वायर है, तो आगे पाँच का स्क्वायर आएगा कितना, ट्वेंटी फाइव, है ना। यानी कि यहाँ पे आपका पच्चीस का अंतर आना चाहिए। तो तैंतीस में आपको पच्चीस को जोड़ देना है, यानी कि फिफ्टी एट ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर होगा। क्या सभी ने यहाँ पे ऑप्शन डी को आंसर किया है? चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टी है आज का लास्ट क्वेश्चन डायरेक्शन वाले टॉपिक से, और इसके बाद आज आपकी छुट्टी है। ज़रूर बताइएगा आज का टेस्ट आपको कैसा लगा, आज के टेस्ट का लेवल कैसा था, क्वेश्चंस का कलेक्शन कैसा लगा। पहले इसका आंसर करिए कि कोई व्यक्ति सात किलोमीटर पूर्व दिशा की ओर जाने के बाद उत्तर दिशा की ओर चौबीस किलोमीटर जाता है, वह अपने आरंभिक स्थान से कितनी दूरी पर है। तो देखिए सबसे पहले आपको डायरेक्शन पता होनी चाहिए। ये पूरब है, इधर पश्चिम है, ऊपर उत्तर है और नीचे दक्षिण है। कोई व्यक्ति पूरब की ओर सात किलोमीटर गया, फिर उत्तर में जा रहा है चौबीस किलोमीटर, वह अपने आरंभिक स्थान से कितनी दूरी पर है, इनके बीच की दूरी आपको बतानी है। अब जब भी आपके सामने ऐसी आकृति बने तो यहाँ पे आपका ऑलवेज 90 डिग्री का एंगल बनता है, यानी कि ये क्या है आपका एक समकोण त्रिभुज बन जाता है। और हमको इसकी वैल्यू निकालनी है, यानी कि हमको क्या निकालना है, कर्ण की वैल्यू निकालनी है। क्लियर। तो यहाँ पे आप इसको पाइथागोरस थ्योरम लगाकर भी सॉल्व कर सकते हो, नहीं तो अगर आपको मैथ के ट्रिपलेट्स याद हैं तो ये क्वेश्चन आप आसानी से सॉल्व कर लोगे। देखिए इसका फॉर्मूला क्या होता है, कर्ण का फॉर्मूला क्या होता है, कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर, है ना। यहीं पे कर लेते हैं फटाफट। तो देखिए आधार कितना है, सेवन है, सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन प्लस लंब कितना है चौबीस, चौबीस का स्क्वायर पाँच सौ छिहत्तर। तो फोर्टी नाइन में हमको पाँच सौ छिहत्तर ऐड करना है, तो यहाँ पे कितना बनेगा? 625 बनेगा। थोड़ा स्पेस कम है और 625 क्या है? कर्ण के स्क्वायर की वैल्यू है। अगर कर्ण का स्क्वायर 625 है तो कर्ण की वैल्यू कितनी बनेगी? 25 बनेगी। ऑप्शन आपका बी करेक्ट आंसर है। क्या सभी ने ऑप्शन बी को आंसर दिया है? और वैसे इतना कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको मैथ के ट्रिपलेट्स याद हैं, सात, चौबीस, पच्चीस इनका ट्रिपलेट्स बनता है, राइट। तो दोस्तों ये था आपका आज का पूरे 50 प्रश्नों का मॉडल टेस्ट पेपर। बताइएगा आज का सेशन कैसा लगा। सभी को सेक्शन वाइज स्कोर कमेंट करना है। सेक्शन ए में कितने राइट हुए हैं, सेक्शन बी में, सेक्शन सी में और सेक्शन डी में। अगर आप सभी ने अभी तक हमारे मॉडल पेपर नहीं लिए हैं तो मॉडल पेपर को भी ले सकते हैं। चलिए मिलते हैं कल, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।